नमस्कार दोस्तों, रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ पश्चिम मध्य रेलवे की ओर से अप्रेंटिसशिप के लिए एक नई और बम्पर vacancy निकल करके आ रही है। ये जो vacancy है, इस vacancy के मैं कुछ फ़ायदे आपको बताऊंगा जो कि आपको बहुत ही जल्दी आने वाले फ़ायदों में नज़र आएगी। जैसे कि आपको शायद पता होगा या आप लोगों ने कहीं Notification सुना होगा कि रेलवे ग्रुप डी की ग्रुप डी की vacancy निकल करके आ रही है। ये जो ग्रुप डी की vacancy निकल करके आ रही है, उसमें से अगर आप यदि अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं तो इस अप्रेंटिसशिप से आपको फ़ायदा होगा। आपकी लगभग 25 नंबर इसमें मार्क्स के साथ जोड़ करके दिए जाएंगे, यानी कि आप लोगों को मार्क्स का वेवर भी मिलेगा, यानी कि आपको फ़ायदा मिलेगा। तो ये अप्रेंटिसशिप बहुत ही अच्छे समय में निकल करके आ रही है। टोटल 2521 पोस्ट के लिए ये vacancy निकल करके आ रही है, 2521 पोस्ट, जिसका फ़ायदा आप सभी को मिलने वाला। और ये जो vacancy है, ये vacancy मैट्रिक और आईटीआई दोनों के लिए निकल करके आ रही है, जो कि स्टूडेंट कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आपकी डायरेक्ट बहाली होगी, यानी कि इसमें आपके मार्क्स के हिसाब से आपकी जो भी है वो कट ऑफ बनाई जाएगी और आपकी यहाँ पर अप्रेंटिसशिप की कोर्स जो है वो कराया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को आगे शुरू करते हैं। जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं कि vacancy जो है वो ऑनलाइन स्टार्ट होने की डेट यहाँ पर दे दी गई है Notification के साथ। तो ये ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है सबमिशन डेट स्टार्ट होने का डेट वो है 18 नवंबर 2022 दे दी गई थी। और साथ ही साथ ऑनलाइन एप्लीकेशन क्लोजिंग डेट, यानी कि जो एप्लीकेशन चलेगा वो 17 दिसंबर 2022 तक ये ऑनलाइन इसका चलेगा। तो ये आप कर सकते हैं। और ऑनलाइन एप्लीकेशन के साथ साथ ऑनलाइन एप्लीकेशन के साथ साथ हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि Apprentice किस किस यूनिट के लिए कितने कितने पोस्ट के लिए कितनी vacancy निकाल गई है। तो हम लोग यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं, यहाँ पर यूनिट दिया है JVP division, BPL division, Kota division, WRS quota, CRWS BPL, HQ JVP, ये सारे यूनिट की कैटेगरी यहाँ पर दी गई है। इस कैटेगरी के हिसाब से हम लोग नंबर ऑफ स्लॉट सीट्स देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है जेवीपी डिवीज़न के लिए आठ सौ चौरासी टोटल सीट दी गई है, बीपीएल डिवीज़न के लिए 614 दी गई है, कोटा डिवीज़न के लिए 685 सीट दी गई है, डब्ल्यूआरएस कोटा के लिए 160 vacancy दी गई है, सीआरएसडब्ल्यू बीपीएल के लिए एक सौ अंठावन और एच क्यू जे जेवीपी के लिए 20 vacancy दी गई है, यानी कि टोटल 2521 vacancy यहाँ पर दी गई है। साथ ही साथ हम लोग यहाँ पर देख पाते हैं कि P W, P W B D और एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर अलग से सीटों का चयन किया गया है, कुछ उन्हें वरीयता यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर अगर eligibility की बात की जाए तो eligibility के अंतर्गत हम लोग जैसे कि यहाँ पर देख पाते हैं, eligibility में आपका एज क्राइटेरिया के बारे में सबसे पहले यहाँ दिया हुआ है। तो यहाँ पर दिया गया कैंडिडेट को पंद्रह साल से ले पंद्रह साल लगभग कम से कम उसकी उम्र पंद्रह साल होनी चाहिए, जो कि सत्रह नवंबर 2022 को कंप्लीट होगी, यानी कि सत्रह नवंबर 2022 तक सत्रह पंद्रह साल पूरे कर लिए गए कैंडिडेट इसे अप्लाई कर सकते हैं।
साथ ही साथ कैंडिडेट 24 साल से अधिक उम्र के नहीं होने चाहिए, यानी कि वे 15 साल से लेकर के 24 साल के बीच में होने चाहिए। और जैसे कि इस बात यहाँ पर दी जाए अगर अपर एज लिमिट की, यानी कि एज छूट भी दी गई है, इसके साथ साथ बताई गई है, तो एज छूट किन्हें किन्हें दिया जाएगा। तो अपर एज लिमिट के बारे में यहाँ पर बताया गया कि S C S T candidate, S C और एस टी के अंतर्गत आने वाले सभी कैंडिडेट को 5 साल की यहाँ पर छूट गई है। ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 साल की यहाँ पर छूट दी गई है। तो ये छूट का फ़ायदा भी आप लोग यहाँ पर उठा सकते हैं कि अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग एज की छूट दी गई है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए, eligibility condition, minimum education qualification, यानी कि आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या मांगी गई है, शैक्षणिक योग्यता किस प्रकार से रहेगी। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं, the candidate must have passed tenth class examination और इट्स इक्विवेलेंट, यानी कि कैंडिडेट को 10वीं कक्षा पास होनी चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त भारत के किसी भी संस्था से। अगर वे मैट्रिक पास है तो वे फॉर्म को भर सकते हैं और उनकी जो है परसेंटेज वो 50% होनी चाहिए, यानी कि 10वीं में कम से कम 50% मार्क्स उनका होने चाहिए। और साथ ही साथ उनका आईटीआई भी हो जाए तो उनके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। साथ ही साथ उनका आईटीआई जो कि एनसीवीटी या एससीवीटी किसी भी बोर्ड से हो जाना चाहिए, तो उन्हें इनका फ़ायदा भी मिलेगा। तो ये है आपका शैक्षणिक योग्यता के बारे में दिया गया है। यहाँ पर आगे हम लोग आ जाते हैं तो मोड ऑफ सिलेक्शन की अगर बात की जाए तो मोड ऑफ सिलेक्शन में सिलेक्शन के बारे में बताया गया कि selection will be done on the basis of merit list of prepared in respect of all the eligible candidate who apply against the notification. The merit list will be prepared on the basis of average marks obtained in 10th class examination. यानी कि जो भी आवेदक अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं उनकी 10वीं कक्षा में जो मार्क्स आई होगी, वो 10वीं कक्षा में जो जिनका जितना भी मार्क्स आया होगा उसके हिसाब से उनका मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। यानी कि आप जो ONLINE FORM भरेंगे, ONLINE FORM भरने के बाद आपका 10वीं कक्षा में जो भी आपका मार्क्स रहेगा उसके हिसाब से आपका मेरिट लिस्ट बनाया गया है। क्योंकि जैसे कि मैंने पहले ही कहा था कि ये डायरेक्ट vacancy है, तो आपका मेरिट मार्क्स का मेरिट बेसिस लिस्ट बनेगा, उसी के हिसाब से आपका आगे चयन किया जाएगा। फिर हम लोग यहाँ पर सेकंड में देख सकते हैं कि जो भी मार्क्स आपका आएंगे उसी हिसाब से आपको ट्रेड का चयन करने के लिए दिया जाएगा और डिवीज़न के लिए दिया जाएगा। आपके ज़्यादा अच्छे मार्क्स रहेंगे तो आपको अच्छे ट्रेड मिल सकते हैं। बाद में यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि कैंडिडेट जो भी शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे उन्हें जो भी डिवीज़न या यूनिट दिया जाएगा उनके मेरिट लिस्ट के हिसाब से, तो सभी को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए वहाँ पर बुलाया जाएगा। यानी कि डायरेक्ट बहाली है तो उन्हें मार्क्स बेसिस के आधार पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए अलग-अलग यूनिट में उन्हें बुलाया जाएगा। तो इसके हिसाब से उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किया जाएगा।
बात की जाए यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, तो आवेदक को कितने रुपए की फ़ीस ऑनलाइन जमा करनी होगी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि candidate should submit application fee for an amount mention below, यानी कि आवेदक को नीचे दिए गए तालिका के अनुसार अपना फ़ीस पे करना है। इसी कैटेगरी की हम लोग अगर बात की जाए तो all candidates except those mention in to below, यानी कि सभी कैंडिडेट जो कि जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत में आते हैं उन्हें सौ रुपये की एग्जामिनेशन फ़ीस ऑनलाइन जमा करनी होगी। और यहाँ पर हम लोग सेकेंड ऑप्शन में आ जाते हैं एस सी एस टी, उसके बाद और जो विकलांग कैंडिडेट है और महिला है, एस टी एस सी महिला और विकलांग कैंडिडेट के लिए फ़ीस को नील रखा गया है, यानी कि उन्हें किसी भी प्रकार की फ़ीस नहीं देनी है। ठीक है, पेमेंट जो होगा वो आपका यहाँ पर बता दिया गया है, पेमेंट भी होगा वो आपका ऑनलाइन के माध्यम से ही होगा, जो कि आपका debit, credit card, net banking, e wallet की इत्यादि के माध्यम से किया जाएगा। साथ ही साथ बता दो कि जब आप ONLINE FORM भरेंगे तो ONLINE FORM भरने में आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स की भी आवश्यकता यहाँ पर पड़ेगी। तो डॉक्यूमेंट्स जो होगी वो आपको अपलोड करना होगा, तो जो कि आपको अपलोड करना होगा वो आपका फ़ोटो और सिग्नेचर होगा, जो कि जेपीजी के फॉर्मेट में होगा। इसका फॉर्मेट के बारे में यहाँ पर कंप्लीट डिटेल दे दिया गया है कि आपका फ़ोटो कितना बाई कितने का होना चाहिए और आपको कैसे करके उसमें अपलोड करना चाहिए। साथ ही साथ फ़ोटो सिग्नेचर के बाद आपको अपने सर्टिफिकेट भी रेडी रखने होंगे ONLINE FORM भरने के समय, जो कि आपका टेंथ क्लास का मार्कशीट हो सकता है, टेंथ क्लास का पास सर्टिफिकेट हो सकता है, यानी कि ये सारे फ़ोटो सिग्नेचर, टेंथ क्लास के मार्कशीट और टेंथ क्लास का पास सर्टिफिकेट वो आपके पास होना चाहिए ऑनलाइन करते समय, ताकि आपको किसी प्रकार की कठिनाई ना हो और वो आप एक बार में अपलोड कर लें। साथ ही साथ यहाँ पर दिया गया है यदि आप किसी तरह एस टी एस सी है या फिर विकलांग है या फिर आपके पास अदर से आई टी आई सर्टिफिकेट भी है तो वो आप रख सकते हैं ऑनलाइन करने के समय, यानी कि आपका एस सी एस टी का सर्टिफिकेट जो जाति का होगा, आई टी आई का जो आपने कंप्लीट किया है वो कोर्स का, वो भी आप अपलोड उसमें कर सकते हैं, वो ऑप्शन वहाँ पर खुलेगा। और यहाँ पर प्रोसीजर जो दिया हुआ है वो ऑनलाइन करने का, तो ऑनलाइन किस प्रकार से किया जाता है, तो यहाँ पर दिया गया है कि कैंडिडेट जो है वो W W W C R dot Indian railway dot G O V dot in इस साइट पर जा कर के ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए यहाँ पर ये लिंक दिया हुआ है। ONLINE FORM भरने के समय आपके लिए एक हेल्प डेस्क नंबर भी यहाँ पर जारी किया गया है। आपका ONLINE FORM भरने में किसी तरह की परेशानी आ रही हो, दिक्कत आ रही हो, किसी तरह का सर्वर प्रॉब्लम आ रहा हो या कुछ ऐसा प्रॉब्लम टेक्निकल आ रहा हो, तो आपको एक ये नंबर दिया गया है, इस नंबर पे आप हेल्पलाइन नंबर है, इस नंबर पर कॉल करके आप अपने समस्या का समाधान पा सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक यहाँ पर टेबल बना हुआ है। टेबल में आपका दिया हुआ है कि यहाँ पर अलग-अलग यूनिट के लिए किस तरह का ट्रेड दिया गया है और सीट स्लॉट की संख्या भी यहाँ पर दी गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रेड जैसे कि इलेक्ट्रीशियन है, फिटर हो गया, यूनिट में आपका जेपी डिवीज़न है, बीपीएल डिवीज़न है, कोटा डिवीज़न है, डब्ल्यूआरएस कोटा है, C R W S B P L है, हेड एच की जे बी पी है। इस तरह कोटा में आपका अलग-अलग ट्रेड आपका दिया हुआ है। तो ट्रेड में आपका दिया हुआ है यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन है, फिटर है, फिर आपका डीजल मैकेनिक दे दिया गया है, उसके साथ आपका यहाँ पर welder gas and electric electric दिया गया है, मैशनिस्ट दिया गया है, टर्नर दिया गया है, वायरमैन दिया गया है और मैसन दिया गया है। ये सारे ट्रेड यहाँ पर दिए गए हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर नीचे हम लोग देख सकते हैं कारपेंटर है, पेंटर जनरल भी दिया हुआ है। उसके बाद है फ्लोरिस्ट एंड लैंडस्केपिंग दिया हुआ है, पंप ऑपरेटर कम मैकेनिक है, हॉर्टिकल्चर असिस्टेंट है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए दिया हुआ है, information and communication technology system maintenance है, computer operator and programming assistant और stenographer Hindi, stenographer English, apprenticeship food production, general apprenticeship food production vegetarian, apprenticeship food production cookery, digital photographer, computer networking technician. यहाँ पर बहुत सारे आपके ट्रेड दिए हुए हैं। Secretary assistant, health sanitary, dental laboratory technician, material handling equipment, mechanic cum operator, AC mechanic, blacksmith, foundryman, cable jointer, draftsman civil, draftsman mechanical, surveyor, plumber, cutting and tailoring, tailor general, mechanic motor vehicle, mechanic tractor, architectural assistant. Total अड़तीस अड़तीस ट्रेड फ्रेंड्स यहाँ पर दिया हुआ है, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। बम्पर vacancy निकल करके आई है, उसमें से आपका 2521 पोस्ट टोटल यहाँ पर दिया हुआ है, अलग अलग ट्रेड मिला करके। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा अच्छा ऑप्शन दिया हुआ है, जो कि सभी आवेदकों को भरने के लिए एक बहुत ही अच्छा मौका दिया गया है। आने वाले समय में ग्रुप डी का vacancy रेलवे की निकल करके आ रही है, तो आप लोगों से आग्रह है कि इस vacancy को ज़रूर भरें, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। साथ ही साथ अप्रेंटिसशिप कर लेने के बाद आपको आने वाले समय में रेलवे की कोई भी फॉर्म भरने में बहुत ही सुविधा होगा। तो आशा करता हूँ कि दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आप लोगों से आग्रह करूँ कि कृपया हमारे वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक जरूर करें, हमारे मनोबल बढ़ाएं ताकि हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए लेकर के आते रहें। धन्यवाद।